मारुति देश की सबसे ज़्यादा सफल कार कंपनी है और कंपनी की मारुति 800 देश की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार हुआ करती थी। लेकिन कुछ सालों पहले कंपनी को ये गाड़ी बंद करनी पड़ी थी। पर अब कंपनी इस आइकॉनिक कार को फिर से लॉन्च करने की तैयारी में है और ये ऑल्टो से भी नीचे वाले मॉडल की गाड़ी होने के साथ ही देश की सबसे सस्ती कार भी हो सकती है। इस गाड़ी की बात की जाए तो कंपनी इसे इस साल के अंत तक लॉन्च कर सकती है। हालाँकि कंपनी की कोशिश इसे पिछले साल ही लॉन्च करने की थी, लेकिन कोरोना के चलते कंपनी के कई प्लान लेट हो गए थे और इस शानदार गाड़ी की लॉन्च भी उनमें से एक ही थी। यहाँ खास बात यह भी है कि ये छोटे इंजन वाली गाड़ी होगी। भारत में छोटे इंजन की गाड़ियों को बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं मिला है तो कंपनी को थोड़ा संशय ज़रूर है, लेकिन कंपनी रिस्क लेने को भी तैयार है। इंजन की बात की जाए तो इस कार में आपको छह सौ छियासठ सीसी का इंजन मिल सकता है, जो कि बी एस फोर मानकों को पूरा करेगा। इस इंजन के साथ गाड़ी का एवरेज भी 27 से 30 किलोमीटर प्रति लीटर मिलने की उम्मीद है। साथ ही इस शानदार कार में आपको सभी मॉडर्न सेफ्टी फीचर्स भी मिलने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि उसके बिना कंपनी मानकों को पूरा ही नहीं कर पाएगी। मतलब आपको A B S, airbag, parking sensor जैसे फीचर्स भी ज़रूर मिलेंगे। लुक के मामलों में ये मारुति 800 से इंस्पायर होगी, लेकिन इसका फील बहुत मॉडर्न होगा। अब देखना ये है कि कंपनी इसे मारुति 800 के नाम से ही लॉन्च करती है या किसी और नाम से, लेकिन जो भी हो इसकी कीमत करीब दो लाख नौ हज़ार रुपये से शुरू हो सकती है। आपको ये गाड़ी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you very much.